भाई एसबीआई में 2024 में ना बहुत सारी वैकेंसीज आई हैं और अच्छी बात यह है कि ये जो सारी अपॉर्चुनिटीज़ है जो कि आप सभी के लिए आई हैं, ये प्राइवेट सेक्टर में आई है, यानी कि आप यहाँ पर सरकारी कर्मचारी नहीं बनने वाले हैं बल्कि प्राइवेट कर्मचारी बनने वाली हैं। और ये opportunity डायरेक्टली थर्ड पार्टी के थ्रू आई है, डायरेक्टली रिक्रूटर के ज़रिए आई है। यहाँ पर कोई फीस नहीं है, कोई चार्जेस नहीं है और काम भी आपको किसी तरीके का सेल्स का नहीं करना है। तो आज की इस वीडियो में मैं अंकिता आपको देने वाली हूँ पूरी जानकारी कि ये opportunity India की कौन कौन सी लोकेशंस पर आई है। लोकेशंस बहुत सारी हैं, बहुत सारी opportunity आपके शहर की भी है। तो आज की इस वीडियो में पूरी जानकारी हासिल करेंगे। लेकिन दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे कहना चाहूँगी कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। सो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। सो फ्रेंड्स सबसे पहले आपको गूगल पर टाइप करना है W W W dot job now twenty four seven dot in और एंटर प्रेस करना है। तो जब आप इस वेबसाइट पर आएंगे, ये job now twenty four seven dot in की ऑफिशियल वेबसाइट है, जहां पर आप सभी के लिए मैं रेगुलर बेसिस पर अलग अलग कंपनी की जॉब opportunity पोस्ट करती हूं। चाहे वो वैकेंसी इस चैनल पर आई हो, चाहे वो किसी और चैनल पर आई हो, आप सभी को इस वेबसाइट पर उन सभी के अप्लाई लिंक मिलेंगे, साथ ही साथ पूरी जानकारी भी मिलेगी। तो फर्स्ट opportunity जो आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है ये एसबीआई की है। आपको सबसे पहली चीज़ इस वैकेंसी के बारे में मैं बताना चाहूँगी कि यहाँ पर कोई सेल्स का टारगेट या सेल्स का काम नहीं होने वाला है। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का काम करना होगा और ये opportunity India की बहुत सारी लोकेशंस पर भी है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए ये वैकेंसी जो है ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की है। एसबीआई के लिए यहाँ पर हायरिंग आई है, लेकिन थर्ड पार्टी जो है यहाँ पर recruitment कर रही है। फुल टाइम जॉब opportunity है, फ्रेशर एंड एक्सपीरियंस दोनों कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। इन केस अगर आप फ्रेशर हैं और आप यहाँ पर सेलेक्ट नहीं होते हैं तो ये जो opportunity जिनके द्वारा आई है वहाँ पर और भी काफ़ी सारी ऐसी opportunity है जो कि स्पेशली सिर्फ और सिर्फ फ्रेशर कैंडिडेट के लिए है। तो आप यहाँ पर अप्लाई ज़रूर करिएगा। ठीक है, अब यहाँ पर जो सेक्टर रहने वाला है ये बैंकिंग रहने वाला है। सैलरी पैकेज आपको यहाँ पर काफ़ी अच्छा दिया जा रहा है, प्लस यहाँ पर आपको थोड़ा ओवर टाइम और इंसेंटिव्स भी दिए जा सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए लोकेशंस अभी जो एड ऑन हुई हैं ये भोपाल है, गुवाहाटी है, महाराष्ट्र है, वेस्ट बंगाल है और दिल्ली एनसीआर में भी कुछ पार्ट्स है, साथ ही साथ यूपी के भी कुछ पार्ट्स हैं। इसके अलावा और भी काफ़ी सारी लोकेशंस पर ये ओपनिंग्स आई हैं, तो आप यहाँ पर अप्लाई करिएगा। अगर उस टाइम पर आपकी लोकेशन पर हायरिंग चल रही होगी तो आपको एचआर जो है वो खुद डायरेक्टली कांटेक्ट कर लेंगे। ठीक है, एजुकेशन यहाँ पर ट्वेल्थ पास मांगी गई है। अगर आपने आईटीआई किया है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, but twelfth pass is sufficient. जी हाँ, बहुत कम अपॉर्चुनिटीज़ आपको ऐसी देखने को मिलती है बैंकिंग सेक्टर में, चाहे वो प्राइवेट बैंक हो चाहे वो गवर्नमेंट बैंक हो, जिसमें क्वालिफिकेशन ट्वेल्थ पास ही रिक्वायर्ड रहती है। तो ये अपॉर्चुनिटीज़ आप सभी के लिए है। अगर आप ट्वेल्थ पास है तो आप यहाँ पर अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। ठीक है, यहाँ पर आपको काम क्या करना है तो बेसिकली मैंने आपको ऑलरेडी बताया है कि सेल्स का काम यहाँ पर नहीं है। पहली चीज़ यहाँ पर आपका जो काम है वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का है। तो यहाँ पर देखिए रिस्पॉन्सिबिलिटी को डीपली बताया गया है कि आपको यहाँ पर जो डॉक्यूमेंट दिए जाएंगे, जो डॉक्यूमेंट आप कस्टमर से या उनके घर जा कर के लेकर के आएंगे जो कि रिलेटेड होंगे लोन एप्लीकेशन के या अदर बैंकिंग सर्विसेज के, तो वो डॉक्यूमेंटेशन को आपको प्रॉपर तरीके से वेरीफाई करना है, ऑथेंटिकेट करना है। फॉर एग्जाम्पल, अगर किसी ने अपनी ज़मीन गिरवी रखी और उसके बिहाफ पर लोन लिया तो आपको ये सुनिश्चित करना है कि वो जो डॉक्यूमेंटेशन उसने आपको प्रोवाइड किए हैं वो सही है या नहीं, क्या वो नाम जो कि उन डॉक्यूमेंटेशन में लिखा है वो सही है या नहीं, वो उसी की ज़मीन है या नहीं, वो पेपर वैलिड है या नहीं। तो आपको प्रॉपर तरीके से डॉक्यूमेंट वेरीफाई करना है, उसकी एक्यूरेसी को चेक करना है, आपको ग्राउंड पर जाकर के उसको चेक करना है, आसपास के लोगों से इंफॉर्मेशन भी गैदर करनी है और प्रॉपर तरीके से उसकी ऑथेंटिसिटी जो होती है वो आपको प्रॉपर तरीके से चेक करनी है। साथ ही साथ कुछ बैंकिंग से रिलेटेड पॉलिसीज़ उनकी जो रहती है, रेगुलेशंस जो रहते हैं, उनके कंप्लाइंसेस भी जो कि आपको बैंक में जब आप काम करने जाएंगे तब आपको बताए जाएंगे, वो भी कंप्लाइंसेस को आपको फुलफिल करना है। कस्टमर से इंटरेक्ट करना है, कस्टमर से बात करनी है और साथ ही साथ रिपोर्टिंग देनी है जो आपके सीनियर्स हैं उनको, ठीक है। साथ ही साथ सपोर्ट सर्विसेज भी देनी है। फॉर एग्जांपल, अगर आप आ, किसी के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए गए, कोई सर्विसेज अगर उनको रिक्वायर्ड है अदर देन लोन सर्विसेज, तो भी आपको उनको पूरी जानकारी देनी है। लेकिन ऐसा कोई टारगेट नहीं है कि आपको टारगेट दिया जा रहा है कि आपको सेल्स भी करना है, आपका जो मेन काम रहने वाला है ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का रहने वाला है। अगर कुछ आप एक्स्ट्रा काम करते हैं तो उसका अलग से पे भी आपको यहाँ पर मिल सकता है, ठीक है। यहाँ पर आपको बेनिफिट्स क्या दिए जा रहे हैं आपकी, देखिए सबसे पहले तो अच्छी सैलरी यहाँ पर आपको दी जा रही है, इंश्योरेंस आपको दिया जाएगा, करियर ग्रोथ भी दी जाएगी और ट्रेनिंग भी यहाँ पर आपको hundred percent free of cost दी जाएगी। बात करते हैं कि यहाँ पर आप अप्लाई कैसे कर सकते हैं। तो गाइज ये opportunity जो मैं, मैं आप सभी के लिए लेकर के आई हूँ ये डायरेक्ट रिक्रूटर के जरिए आई है। मतलब कि एसबीआई में जो इस तरीके की opportunity आती है इसके लिए थर्ड पार्टी जो है वो लोगों को हायर करती है, उनके जरिए ये opportunity मेरे पास आई है और जिनके जरिए आई है उनकी मैंने एक वीडियो भी आप सभी के लिए पोस्ट की है नए चैनल पर, तो अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो जल्दी से देख लीजिएगा। काफ़ी सारी लोकेशन इसमें और एड ऑन होने वाली है, time to time add on होती जाएगी, तो मैं आपको यहाँ पर इस चैनल पर आपको उन सभी की जानकारी देती रहूंगी। तो आपको अप्लाई करना है तो देखिए अप्लाई नाउ का बटन यहाँ पर दिया गया है, सिंपली आप इसे क्लिक कीजिए। जब आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप जो है इनका जो फॉर्म है वो आपके सामने ओपन अप होकर के आ जाएगा। इस तरीके का जो फॉर्म है वो ओपन अप होकर के आ जाएगा। भोपाल सर्किल में देखिए कौन कौन सी लोकेशन है, आपको यहाँ पर डीपली लोकेशंस के बारे में पता चलने वाला है। भोपाल है, बिलासपुर है, ग्वालियर में 153 opportunity आई है, इंदौर में 81, जबलपुर, रायपुर। इसके बाद देखिए कितनी सारी अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है। गुवाहाटी है, फिर इसके बाद शिलोंग है। तो अलग अलग लोकेशन की वैकेंसीज यहाँ पर ऑलरेडी आप सभी के लिए आ गई हैं। तो आप इसको रीड आउट कीजिए और यहाँ पर अप्लाई कीजिए। सो फ्रेंड्स, आई होप मैंने आपको इस वैकेंसी के बारे में पूरी जानकारी दी। अगर आपको ये वैकेंसी सूटेबल लगती है आपके लिए, लोकेशन आपकी मैच करती है, तो फटाफट से यहाँ पर आइए और अप्लाई कीजिए। और ऐसी जानकारी के लिए आप हमें यहाँ पर फॉलो करना बिल्कुल मत भूलिए, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिए। मिलेंगे फ्रेंड्स अगली वीडियो में कुछ और इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ, कोई नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए thank you so much and bye bye.